सेवा। कर्मप्येकं तस्य देवस्य सेवा। अष्टादश अध्याय श्रीमद्भगवद्गीता। हम लोग श्रवण कर रहे हैं यहाँ पर बासठ नंबर श्लोक को, जिसमें कल श्रवण किया था ईश्वर सर्वभूतानाम और त्वमेव शरणम गच्छ। त्वमेव तमैव तम एव तमैव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत। तत्प्रसादात् परां शांतिं स्थानं प्राप्यसि शाश्वतम्। तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत। तत्प्रसादात् परां शांतिं स्थानं प्राप्य प्राप्स्यसि शाश्वतम्। तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत। तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम्। त्वमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत। <clears throat> तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम। कई लोग स्थानम को ई लगा के बोलते हैं, स्थानम, इस स्थानम। कई लोग अ लगा के बोलते हैं, अस्थानम। लेकिन ना अ है, ना ई है। स्थानम स्थानम।
स्थान
ई ई नहीं लगाना।
स्थान।
स्थानम। स आधा। कल हमने श्रवण किया था कि जो ईश्वर है, जो सबके अंतःकरण में विराजमान है। शरीर, मन और वाणी से सर्वभावेन उस ईश्वर के शरणागत हो, उनकी कृपा से परम शांति। परम शांति बोलने का मतलब परमात्मा कृष्ण अथवा भगवान विष्णु उनमें विश्रांति प्राप्त होना, अर्थात उनमें जाकर के ही जीव को आनंद प्राप्त होना। और शाश्वत जो भगवान का धाम है, उसको प्राप्त करोगे, उसकी कृपा से। यहाँ पर मैं कल भी बोला था कि कुछ लोग जो तथाकथित ज्ञानी लोग हैं, कबीरपंथी लोग हैं, पहली बात वो किसी और को मत को मानते नहीं। लेकिन जब उन्होंने देखा कि श्रीमद् भगवद गीता सर्वत्र पूज्य है, पूजना, पूजा हो रही है, तब उसमें से कुछ एक चीज़ों को उन लोगों ने निकाल करके और अपनी बुद्धि की कसरत करके बोला कि कृष्ण जी भी भगवान कृष्ण को बोलते महाराज कृष्ण। कृष्ण महाराज जी भी कह रहे हैं कि तू जा गच्छ शरण उनकी उनकी शरण में जा, सब भावों के साथ में जा। तो कृष्ण से भी कोई परे या कृष्ण से भी कोई श्रेष्ठ या कृष्ण का भी कोई कारण है, कोई मालिक है, जिसके लिए वो वहाँ जाने के लिए आदेश दे रहे हैं अर्जुन को। और उससे पहले कृष्ण ने ये कहा कि ईश्वर जो है सभी प्राणियों के अंतःकरण में विराजमान है, जो कि सभी प्राणियों को यंत्र की तरह चलाते हैं। तो इन दोनों श्लोकों में जो साधारण भक्त हैं, उनको कंफ्यूज करने के लिए ये जो तथाकथित ज्ञान है, कहा गया ज्ञान, कहने के लिए ज्ञान, लेकिन अज्ञान से भरा हुआ। ऐसा ज्ञान जिस ज्ञान में भगवान का संबंध ना हो, उसे अज्ञान ही कहा गया। तो यहाँ मैंने कल निवेदन किया था कि ईश्वर का मतलब अगर हम परमेश्वर ना लगाएँ और सर्वभूतानाम का अर्थ अगर हम सर्वभूतानाम का अर्थ अगर हम हमारे शरीर में रहने वाले जो अन्य सेल हैं उनको ले लें या पंच महाभूत हैं उन्हें ले लें, तो सारे का सारा खेल एक अलग तरह से बन जाता है। सारा अर्थ उन लोगों की तरह, वो जो मायावादी जो कि कहना <clears throat> कृष्ण कह कुछ रहे हैं, वो अर्थ अनर्थ निकाल रहे हैं। तो उनकी तरह इसका अर्थ नहीं निकलेगा, उसके बिल्कुल विपरीत इसका अर्थ निकलेगा। अगर हम ईश्वर का मतलब वह आत्मा जिस आत्मा को परमात्मा ने इस शरीर के अंदर ईशिता अर्थात शक्ति प्रदान की संचालन करने की, इतने करोड़ों जीवों को उद्धार करना अथवा करोड़ों जीवों के अनुसार चलना, ये उसके अंदर उन्होंने शक्ति प्रदान की। फिर बात आती है उपनिषदों की, तो उपनिषदों में जो बात कही है कि दो दो पक्षी विराजमान हैं ये शरीर रूपी वृक्ष पर। तो यहाँ दो पक्षी क्या विराजमान हैं? एक जो है सूक्ष्म शरीर, जो कि आत्मा के साथ हमेशा रहता है तब तक जब तक कि आत्मा पूर्ण रूप से शुद्ध मुक्त नहीं हो जाती। वो एक जिसने जीवन धारण किया, हमारे मन ही बंधन का कारण है, मन ही मुक्ति का कारण है। तो मन ने जो बंधन स्वीकार किया वो है जीवन, अर्थात प्राणों को धारण किया। अगर प्राणों को छोड़ दे आत्मा, तो आत्मा फिर भी अजर अमर नित्य है, उसे जरूरत नहीं है हवा की, उसको सांस लेने की जरूरत नहीं है। तो आत्मा के जो नित्यता है उसका शरीर की नित्यता से, शरीर की अनित्यता से, शरीर रहे या ना रहे उससे कोई लेना देना नहीं। मन बुद्धि अहंकार जो है उसके साथ रहते हैं और ये मन बुद्धि अहंकार ही एक जीव के रूप में उसके साथ नित्य रहता है तब तक जब तक कि वह आत्मा पूर्ण रूप से शुद्ध होकर के इस जीव से जीव से मुक्त होकर के जब तक नहीं चले जाते। तो कहीं कहीं वेदों में इस बात को लिया गया है, क्लियर किया गया है, समझाया गया है। और यहाँ भी अगर हम उसको अन्य दृष्टि से लेते हैं तो एक अलग अर्थ निकलता है। जैसे अन्य दृष्टि का मतलब ये जो मायावादियों की दृष्टि है, मायावादियों में भी स्पेशली कबीर पंथी, उनकी दृष्टि से अगर लेते हैं कि भाई ईश्वर तो अलग है इसमें, ईश्वर तो जो है वो उसके बारे में बोला जा रहा है जो कृष्ण से भी परे है, कृष्ण का भी मालिक है, कृष्ण भी उसके दास हैं, इस प्रकार से लोग बोलते हैं।
तो उन लोगों को जवाब देने के लिए मेरा यहाँ पे जो सिद्धांत है, केवल मात्र अंडरलाइन करने वाली बात है, उन लोगों को जवाब देने के लिए मेरा यहाँ पे अभिमत, मेरा यहाँ सिद्धांत वो ये है कि ये लोग जिसे कह रहे हैं परमेश्वर, भगवान, उसके मनबुद्धि अहंकार रूपी सर्वभाव, मनबुद्धि अहंकार में बैठे हुए जितने भी और तरह के काम क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, जितना के भी भाव हैं, उन सभी भावों को भगवान कह रहे हैं, उन सब भावों के साथ मन को संबोधन कर रहे हैं। क्योंकि देखिए कहीं कहीं आत्मा शब्द का प्रयोग मन के लिए किया गया है। हाँ इसी गीता में। तो मन को संबोधन करते हुए कि तू सर्वभाव से उनके पास चला जा, किनके पास? अपने अंदर जो बैठी है, ईश्वर जो बैठा है, उसके पास जा। ईश्वर मतलब आत्मा। उसके पास जब मन बुद्धि अहंकार आत्मा की आवाज़ सुनेंगे तो आत्मा तो वही कहेगी। क्या कहेगी? जो परमात्मा कह रहे हैं। अर्थात आत्मा तो संसार के सुखों को भोगना नहीं चाहती, संसार के दुखों को भोगना नहीं चाहती, साक्षी के रूप में इस संसार में, इस शरीर में विराजमान है। तो आत्मा, भगवान ने गीता में आगे भी कहा, अर्जुन तू जो भव साक्षी होकर के तू इस शरीर में कार्य को कर, भव सव्य साची। तो साक्षी भाव को प्राप्त हो। तो साक्षी भाव को प्राप्त होने का मतलब आत्मा खुद को मन ना समझे, आत्मा अपने आप को मन से पूरी तरह अलग होकर के जब बैठती है, वो आत्मा के साथ इसी मन बुद्धि अहंकार के साथ में इसीलिए रहती है क्योंकि मन बुद्धि अहंकार को उसने स्वीकार किया है। आत्मा उससे अलग है हमेशा, उसके सुख दुख से हमेशा अलग है। उसको ना सुख मिलता है ना दुख मिलता है, लेकिन वो अनुभव करती है सुख दुख का। मतलब क्या है, ना मिलता ना हो तो अनुभव कैसे करेगा बंदा? वो ऐसे ही जैसे एक पिंजड़े के अंदर एक पक्षी है और आप पिंजरे को कपड़ा मारते हो तो पक्षी डरता है। ठीक उसी प्रकार देहात्म बुद्धि जहाँ सूक्ष्म शरीर को स्वयं समझना, ऐसी बुद्धि के द्वारा जब जीव इस शरीर को, मतलब सूक्ष्म शरीर को ऐसा सोचता कि मैं यही हूँ, तब वह जो भी क्रिया करता है वह क्रिया में लिप्त दिखलाई देता है, लेकिन वास्तविकता में उसको उसका कोई भी मतलब लेना देना नहीं है।
ये बात है। तो कहने का अभिप्राय यहाँ बड़ा उलझन भरा, बड़ा ही एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बिना ब्लैक बोर्ड के या वाइट बोर्ड के समझाना आप लोगों के लिए मेरा ख्याल मुश्किल है। नीचे जाने से बेसमेंट में इसका इंटरनेट कनेक्शन बड़ा बिगड़ जाता है और ऊपर जो है ब्लैक बोर्ड वगैरह से देखेंगे, कल कोशिश करेंगे। कल तो तिथियां बहुत हैं, कल परसों फिर भी कोशिश करेंगे कि ब्लैक बोर्ड के द्वारा, वाइट बोर्ड के द्वारा आपको समझाया जाए कि देखिए किस प्रकार से क्या तत्व कैसे होता है। तो उसको समझने के बाद में फिर भक्तों की दृष्टि क्या है, वो तो मायावादियों की दृष्टि से, तो उसके जवाब पे मैंने अपना ये मत दिया कि नहीं जी, ये ईश्वर का मतलब आत्मा। भक्तों की दृष्टि क्या है? भक्तों की दृष्टि में ईश्वर का मतलब कृष्ण है और जीव का मतलब, भूत का मतलब खुद वह स्वयं है। तो इसलिए भक्तों के हृदय में हमेशा गोविंद विराजमान रहते हैं। तुम्हार हृदय सदा गोविंद विश्राम, गोविंद कहीं न मम वैष्णव परान। तो भक्त जो हैं वह अपने अंतःकरण में, अर्थात आत्मा स्वयं जब जग जाती है तब वह अपने भीतर, अर्थात अपने कारण को पीछे की तरफ, जिधर से वो आई उस तरफ उन्मुख होकर के, भगवान की तरफ उन्मुख होकर के तब भगवान का दर्शन करती है। और तब जब वो भगवान का दर्शन करती है, ये भक्त दृष्टि है, ज्ञानी की दृष्टि में ऐसा कभी नहीं होता। वो बोलते हैं ज्ञानी लोग, लेकिन वह यह नहीं देखते कि आत्मा के अंतर्यामी परमात्मा है, ना कि आत्मा ही परमात्मा है। इस चीज को वह लोग नहीं समझ पाते। आत्मा के अंतर्यामी परमात्मा, अर्थात आत्मा के अंतर को जानने वाले। आत्मा के अंतर को कैसे जानते हैं, वो बीच में घुस के जानने की जरूरत नहीं है। वो एक तरह से जिस प्रकार सूर्य का प्रकाश जहां जहां भी है वहां वहां की क्रिया पर सूर्य का नियंत्रण है, तो वह नियंत्रण के रूप में भगवान साक्षी हैं, भगवान सर्वंतर्यामी हैं, अंतर्यामी भीतर की बात को जानने वाला। तो भीतर की बात को जानने वाले जो परमात्मा है वो भीतर में हैं, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा हो तो जितने दुष्ट प्राणी जो क्रिया कर रहे हैं, इस श्लोक के अनुसार, इकसठ नंबर श्लोक के अनुसार, यंत्र रूढ़ानि मायया, तो यंत्र जो काम करता है उसके तो मालिक के ऊपर ही डिपेंड करता है, मालिक जो करवा रहा है। तो जितने दुष्ट प्राणी दुष्टता कर रहे हैं, धृष्टता कर रहे हैं, अगर हम भक्तों को छोड़ करके ये कहें कि उनके भीतर बैठे हुए जो परमात्मा है वो उनसे ये करवा रहे हैं, तो वो सही होगा। तो उनके लिए शासन ना हो, उनके लिए नरक ना हो, उनके लिए स्वर्ग ना हो।
नरक, स्वर्ग, यातना, ये सभी की सभी चीज़ें जब हम ईश्वर शब्द को परमेश्वर मान लेंगे तो सारी खत्म हो जाएगी, फिर रहेगी नहीं, क्योंकि परमेश्वर अगर करा रहे हैं सब कुछ, यंत्र की तरह जीव को चला रहे हैं, सारे जीवों को यंत्र की तरह चला रहे हैं, तो फिर तो यंत्र का क्या दोष है कि उसको खड्डे में गिराया जा रहा है, जहां उसको जो है खंबे से ठोका जा रहा है, जहां पत्थर में ठोका जा रहा है। <coughs> यंत्र का तो कोई दोष ही नहीं। तो इसलिए ये बड़ी सूक्ष्म बात है। श्लोक तो ये आ गया सामने, लेकिन इस श्लोक को समझने के लिए, जहां मैं आपको समझाने के लिए इसमें बहुत डेप्थ में जाना पड़ेगा। अब देखिए, तीन चीजें मैंने आपको अलग-अलग कही हैं। एक तो वह जो लोग भगवान के ऊपर आक्षेप करते हैं, उन लोगों के लिए मेरा जवाब अलग है जो मैंने पहले बोला। जो भगवान पे आक्षेप करते हैं कि भगवान से भी ऊपर कोई है जिसके लिए भगवान कह रहे हैं भैया तू उनकी शरण में जा, हाँ? उनकी शरण में जा जो शाश्वत हैं, जो नित्य है, जो तेरे को शांति प्रदान करेंगे, नित्यता प्रदान करेंगे, तेरे को नित्य अपना धाम प्रदान करेंगे, स्थान प्रदान करेंगे, स्थानम उनका स्थान है वो प्रदान करेंगे, उनकी शरण में जा, सारे भावों के साथ जा। जो लोग यह कहते हैं उन तथाकथित विद्वान अर्थात मूर्खों के लिए मेरा जवाब है कि भैया यहाँ ईश्वर शब्द का अर्थ परमेश्वर या परमात्मा या परम पुरुष नहीं है। यहाँ ईश्वर शब्द का मतलब है जो मन बुद्धि अहंकार को, जो शरीर को चलाने वाला है, वह ईश्वर है। जो मन बुद्धि अहंकार को चलाता है, जो शरीर को चलाता है, उसके अंदर शक्ति है चलाने की। इतने करोड़ों खरबों जीवों को सांस देने की शक्ति है, उनको भोजन दे करके उनको तृप्त करने की शक्ति है, उनको अगर ना भोजन दे तो उन्हें मारने की भी शक्ति इस, इस छोटे से एक छोटे से टहनी से जीव के अंदर है। इसलिए वह ईश्वर है, जिसके पास ईशिता है, इसलिए ईश्वर। ये जवाब मेरा द्वारा से याद रखना, ये आप लोगों के लिए नहीं है, ये जवाब उन तथाकथित कबीर पंथियों अथवा उन मूर्खों के लिए है जो अपने आप को परम विद्वान समझते हैं, जो लोग इस बात को समझ नहीं पाते हैं कि ईश्वर अकेला कृष्ण, बाकी सब भृत्य, जो इस बात को नहीं समझते उनके लिए। एक बात। दूसरी बात आज मैंने बोली कि जो भक्त हैं, जो जग चुके हैं, जिनकी आत्मा भगवत सेवा में निमग्न हो चुकी है, उनकी प्रत्येक क्रिया भगवान स्वयं करते और करवाते हैं। मतलब वो जो क्रिया कर रहे हैं, आपको यही समझना चाहिए कि ये भगवान स्वयं बोल रहे हैं, भगवान स्वयं कर रहे हैं। अगर उनका हाथ आपके ऊपर आया तो आप सीधा सीधा समझिए कि भगवान का ही कृपाहस्त है। क्यों? क्योंकि वह यंत्र रूढ़ानी यंत्र रूढ़ानी, यंत्र की तरह माया अर्थात अपनी योग माया के द्वारा भक्तों के हृदय में बैठ करके भगवान सारी क्रियाओं को करते हैं, जीवों के ऊपर करुणा करते हैं। ये है शुद्ध वैष्णवों के लिए अर्थ। इसमें जो भक्तों का समर्पण पूर्ण नहीं, पूर्णतम अवस्था में भगवान के लिए हो गया, उनकी स्थिति में ऐसा होता है कि वो यंत्र की तरह भगवान की सेवा में रहते हैं। राधा रानी अर्थात योग माया, उस माया के द्वारा, राधा रानी के द्वारा वो संचालित होते हैं। राधा रानी की जैसी इच्छा होती है, बलराम जी की जैसी इच्छा होती है, वो उसी प्रकार से भगवत सेवा में लगते हैं। उनका अपना स्वकर्म कुछ भी नहीं रहता। वो वैसे ही भ्रमण करते हैं, जहाँ भी विचरण करते हैं, जैसे नारद इत्यादि ऋषिगण हैं, वो जहाँ भी विचरण करते हैं, वो सारी उसी प्रकार से क्रिया करते हैं जैसे भगवान ही करा रहे तो वो तो यंत्र की तरह भगवान के सामने प्रस्तुत है। ये वैष्णवों के लिए अर्थ है और एक अर्थ है जो तार्किकों के लिए है। तार्किकों के लिए मतलब जो लोग कहते हैं कि भैया जी ईश्वरी तो सब, तीसरा अर्थ ये है, ईश्वरी तो सब कुछ करवा रहा है, तो जो भी पाप कर्म हो रहे हैं, जो भी पुण्य कर्म हो रहे हैं, वो तो ईश्वर करा रहे हैं बैठ करके, जीव का कोई दोष ही नहीं है। जीव को अगर कोई स्वर्ग में ले जाए, चाहे नरक में ले जाए, चाहे वो किसी को गर्दन काटे, तो उनका तो जीव का तो कोई दोष है नहीं। क्यों? क्योंकि वो यंत्र की तरह है। उन लोगों के लिए जवाब ये है कि भैया जी, यहाँ पे यंत्र का मतलब शरीर है और जीव का मतलब जो कि भूत का मतलब, यहाँ पे भूत का मतलब मन बुद्धि अहंकार है और ईश्वर का मतलब यहाँ आत्मा है। ये उन लोगों के लिए जो गलत कार्यों को भी, जो प्रकृति के विपरीत कार्यों को भी भगवान पे थोपते हैं कि भगवान ही करा रहे हैं या ईश्वर ही करा रहे हैं, ये उन लोगों के लिए जवाब है। जब ये जवाब तीन प्रकार के व्यक्तियों के लिए अलग-अलग है, तो क्या इसका वास्तविक अर्थ भी यही अलग-अलग रहेगा? कहते स्थिति और समय के अनुसार अर्थ अलग ही होते हैं।
देश काल पात्र के अनुसार वही शब्द जो हैं अलग रूप धारण करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए एक महायोगी जो कि अग्नि में प्रवेश कर अग्नि की शक्ति को प्राप्त करता है, उसके लिए सूर्य मंडल जो है एक खेल का स्थान है। एक ज्ञानी, जो ज्ञानी अर्थात तथाकथित ज्ञानी, वैज्ञानिक लोग, उनके लिए सूर्य मंडल जो है नष्ट, समस्त शक्तियों को नष्ट करने का स्थान है और वहाँ से ऊर्जा प्राप्त करने का स्थान है। तरह तरह की किरणों विकरणों को लेकर के उससे संसार के अंदर ना जाने क्या क्या कर रहे हैं क्या क्या करेंगे भगवान ही जाने, वो सब करने का उनका अवस्थान है, वहाँ तक उनकी स्थिति है। एक दूर बैठे हुए छोटे से नन्ना सा बच्चा जो कि सूरज को देख नहीं पाता, उसके लिए कागज़ के ऊपर बना हुआ सूरज ही सूरज है। तो प्रत्येक व्यक्ति के लिए सूर्य शब्द का अर्थ अलग अलग होता है। तो इसलिए उन नास्तिकों के लिए जो तथाकथित विद्वान तो है ही नहीं, नास्तिक हैं जो इस श्लोक का अर्थ करते हैं कि वे परमात्मा ही सब कुछ करा रहे हैं, जीव का कोई दोष नहीं, इसलिए जो भी कर रहे हैं, उग्रवादी, आतंकवादी दुनिया को दुखी कर रहे हैं, सब ठीक कर रहे हैं। अगर ऐसा होता तो कृष्ण अर्जुन को युद्ध के लिए प्रेरित नहीं करते। अगर ऐसा होता तो कृष्ण ये नहीं कहते कि अर्जुन तू इन अधर्मियों को नष्ट कर, मारने की बात नहीं करते। तो ऐसा तो है ही नहीं। मतलब ये सबसे निकृष्ट अर्थ जो मैंने उन लोगों के लिए किया था वो तो है ही नहीं। दूसरे अर्थ में अगर हम वो मायावादियों की बात करते हैं जो लोग कृष्ण से भी श्रेष्ठ कोई तत्व की कल्पना करते हैं या अभिव्यक्ति बतलाते हैं, उन लोगों के लिए ये है भैया कि ये शरीर भूत है, ये शरीर यंत्र है, पंचमहाभूत का बना हुआ है, ये यंत्र पंचमहाभूत का जो बना हुआ है, इसके अंदर मन बुद्धि अहंकार रूपी जीव जो कि सुख और दुख को भोग करने वाला है, और आत्मा जो कि ईश्वर के रूप में विराजमान है, जो कि इस मन बुद्धि अहंकार को चलाने वाली है। तो उन लोगों के लिए ये जवाब है कि ये इस प्रकार से है, इसमें कहीं भी परमेश्वर नहीं है। वो उन ज्ञानियों के लिए जो कबीर को भी, कबीर को ही सर्वश्रेष्ठ बोलते हैं। अब वैष्णवों का जो व्याख्या है उसको हम श्रवण करते हैं। वो कहते हैं कि देखो ठाकुर जी हृदय में विराजमान है, आप हृदय से उनकी सेवा कीजिए। कैसे सेवा कीजिए? सर्व तो भाव, सर्वतो भाव। सर्वतो भाव का मतलब जितने तरह के भी भाव हैं आपको बाहर नहीं प्रकाशित करने।
बाहर लोगों को नहीं बतलाना है। सर्व भावों को अपने भीतर अपने प्रभु के साथ में समर्पण करो। अपने भीतर प्रभु कौन है, कहाँ है? तो वह है माया, जो माया देवी हैं, अर्थात श्री राधा रानी की जो अंतरंगा शक्ति है, योग माया, बलदेव जी की अंतरंग शक्ति योग माया, उस योग माया का अर्थात भक्ति का आश्रय लेकर के आप सारे भावों के साथ जब भगवान की सेवा, राधा गोविंद बलदेव की सेवा जब करने की इच्छा करेंगे, तब हे भारत, यहाँ पे राधा गोविंद और उनकी बात है नहीं लिखित रूप में, लेकिन मैं वैष्णवों का अर्थ कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे इस अर्थ को लिया जा सकता है। तो भक्तों के द्वारा, भक्तों के लिए तो भगवान हृदय रूपी वृंदावन में नित्य विराजमान है। रूप सनातन गोस्वामी उनकी नित्य सर्वतोभाव से सेवा करते हैं और उन्हीं का जो कृपा प्रसाद है उसे प्राप्त कर परम शांति आनंद में हमेशा निमग्न रहते हैं। ये जो है इस श्लोक का अर्थ है जो कि बोलने का मैंने प्रयास किया। हो सकता है इसे आप दो तीन बार सुने और आंखें बंद करके सुने, ऐसा सोच करके सुने कि मैं जो समझा रहा हूँ लिखित रूप से आपको दिखलाने की कोशिश कर रहा हूँ, परंतु जो लिखित रूप से मैं देख पा रहा हूँ, जो मैं ड्राइंग अपने दिमाग में कर रहा हूँ, हो सकता है वो ड्राइंग आपके समझ में नहीं आए, क्योंकि जो आप सोच सकते हो, जो आप सॉरी जो आप समझ सकते हो, वो सोचने से बहुत कम होता है। जो आपने सोचा है उससे बहुत कम व्यक्ति समझता है, और जितना समझता है बुद्धि उतना अभिव्यक्त नहीं कर पाती मन को, और जितना मन उसको उस अभिव्यक्ति को समझता है उतनी वाणी आपके वो प्रकाशित नहीं कर पाती, उसको खोल नहीं पाती। इसलिए ये श्लोकों का जो अर्थ है उसे फिर भी हम दोबारा चिंतन करेंगे। आज तो थोड़ी देर से शुरू हुआ था क्योंकि हमारे यहाँ पे कुछ तो इन्वर्टर में गड़बड़ी हुई, उसके कारण जो है आ, कुछ विशेष नहीं, इंटरनेट नहीं चल पाया या लाइट नहीं है, इसलिए जो है समय थोड़ा सा देरी हुई। तो आज यहीं पे इसे समाप्त करते हैं।